हेलो फ्रेंड्स, सो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अबाउट Click Event. मीन्स जब भी कोई भी बटन पे या कोई भी बॉक्स पे क्लिक करने के बाद कोई भी एक्शन परफॉर्म होगा, सो उसी के बारे में हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं। तो चलते हैं अपनी कोड एडिटर में और इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं कोड एडिटर में आ चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पर एक, अ, बॉक्स, बॉक्स नाम का क्लास बनाऊंगा डिव के अंदर, ठीक है। देन यहाँ पर, अ, बटन बनाऊंगा, so click me, click me one, ठीक है। और इसी को तीन, अ, चार बना देता हूँ, click me two, click me three और क्लिक मी फोर, ठीक है। और इसको मैं अपने ब्राउज़र में ओपन कर लेता हूँ। उससे पहले मैं स्क्रीन को स्प्लिट कर लूँगा, जिससे मेरा ब्राउज़र भी दिखेगा और यहाँ पर कोड भी दिखेगा, ठीक है। देन यहाँ पर चार बटन आ चुके हैं। सो इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, सो जिससे आपको परफेक्टली दिखेगा, ठीक है। उसके बाद मैं इन चारों बटन पे, अ, ऑन Click Event लगाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसमें, अ, टैग में ही लगाऊंगा सारा, देन टू थ्री, ठीक है। देन यहाँ पर ऑन क्लिक, ठीक है। और यहाँ पर अलर्ट, अ, अलर्ट में स्पेस नहीं होना है, ठीक है। अलर्ट स्पेलिंग, उसके बाद अलर्ट, तो जब मैंने डबल कोट बाहर लगा दिया तो अंदर मुझे सिंगल कोट लगाना पड़ेगा। उसके बाद इसमें हेलो वर्ल्ड, ठीक है। So H E L L hello W O R L T world, ठीक है। अब मैं जितने भी बटन पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा, अ, ऑन Click Event चल जाएगा, सिर्फ अलर्ट चले लगेगा और वहाँ पर हमें हेलो वर्ल्ड शो हो जाएगा, ठीक है। सो क्लिक वन, यहाँ पर भी हेलो वर्ल्ड, यहाँ पर भी हेलो वर्ल्ड, यहाँ पर भी हेलो वर्ल्ड और यहाँ पर भी हेलो वर्ल्ड, ठीक है। सो मैं इन चारों बटन को डिफरेंट डिफरेंट अ, एक्शन दूंगा। सो यहाँ पर अलर्ट है तो यहाँ पर मैं कन्फर्म, ठीक है, और कन्फर्म के अंदर यहाँ पर दे दूंगा आर यू श्योर, ठीक है। और यहाँ पर प्रॉम्प्ट, ठीक है, और यहाँ पर इंटर योर नेम, ठीक है। और लास्ट में फाइनली सबमिट, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट बटन पर क्लिक करूँगा तो ये हमारा डिफरेंट डिफरेंट एक्शन चलने लगेगा। सो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। First hello world, second are you sure, yes okay, click me, so third button, और यहाँ पर हमारा प्रॉम्प्ट चल गया। सो मैं यहाँ पर नाम लिख दूंगा, देन ओके, ठीक है। थर्ड में फाइनली सबमिट। तो ठीक है, ये हमारा एक तरीका है, अ, Click Event, अ, ऐड करने का। और हम अब चलते हैं दूसरे तरीके की तरफ, ठीक है। सो यहाँ पर मैं कंट्रोल जेड करूँगा, सबको हटा दूंगा अभी ऑन क्लिक को।
ठीक है। अब मैं यहाँ का क्या करूँगा, इस सब बटन को अलग अलग क्लास दे दूंगा, ठीक है। सो क्लास बी टी एन और ठीक है, अब यहाँ पर अलग अलग नाम दे दूंगा, B T N one, B T N two, B T N three and B T N four, ठीक है। और यहाँ मैं नीचे एक एच वन टैग दे दूंगा और उसमें फर्स्ट शो मी, ठीक है, और यहाँ पे H two second show me, ठीक है। उसके बाद H three third show me, उसके बाद H four F O U R T H fourth show me, ठीक है। सो यहाँ मैं क्या करूँगा, H one H two H three H four display none, ठीक है। ये सारे को डिस्प्ले नन कर दिया है, बट मुझे एच वन को नहीं करना था क्योंकि मैंने एच वन में अपना यहाँ पर ऊपर click event listener means text दिया है इस वीडियो के बारे में, अबाउट Click Event के बारे में। सो नीचे एच वन आ रहा है, मैं इसको चेंज करूँगा H two H three H four and H five, ठीक है। टोटल हमारा सिक्स हेडिंग है एच सिक्स तक, तो मैं यहाँ फाइव तक यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद स्क्रिप्ट टैग में चलेंगे और इसको अभी यहाँ पर डिस्प्ले नन एच फाइव बाकी रह गया है, एच फाइव सब ये अलग अलग बटन पे जब भी हम क्लिक करेंगे तो हमारा लाइन बाय लाइन, जैसे क्लिक वन पे मैं क्लिक करूँगा तो ये हमारा एच टू शो होगा, क्लिक टू पर एच थ्री और इन बाकी पर तो ये दोनों शो होगा, ठीक है। सो इसको अब दूसरे मेथड से ऐड इवेंट लिसनर लगाएंगे इसमें Click Event, ठीक है। तो फर्स्ट में मैं कॉन्स्ट चारों बटन को सिलेक्ट कर लूँगा, const B T N one is equal to docu sorry document dot query selector और यहाँ पर डॉट बी टी एन, ठीक है। Then alt Z alt Z, ठीक है। मैं अपने कोड एडिटर का साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और इसको थोड़ा सा छोटा छोटा हो जाओ, ठीक है। Then यहाँ पर इसको कॉपी करूँगा चार बार और यहाँ पर चेंज करूँगा। सो ये कितने में फोर तक है, फोर थ्री टू और वन, ठीक है। और इस साइड भी टू थ्री एंड फोर, ये हो चुका है। अब इन चारों बटन पे अलग अलग हम एक्शन परफॉर्म कराएंगे Click Event यूज़ करके, ठीक है। So B T N one dot add event listener और यहाँ पर Click Event. उसके बाद यहाँ पर एक फंक्शन एरो फंक्शन, ठीक है। सो उसके अंदर हमें इस चार को भी सिलेक्ट करना पड़ेगा यहाँ, सो नॉर्मल कॉन्स्ट और कैपिटल नॉट स्मॉल लिखना कॉन्स्ट मुझे कैप्स लॉक बंद करना है कॉन्स्ट ठीक है? S two equal to document dot query selector और यहाँ पर डायरेक्ट एच टू ठीक है? और इसको कॉपी करेंगे एच थ्री फिर से एच फोर और फिर से एच फाइव ठीक है? और यहाँ पर भी हम चेंज करेंगे H three H four and H five ये हो चुका है। अब उसके बाद हमें फ़र्स्ट बटन में हमें एच टू शो कराना है। उसके लिए H two dot style dot display equal to block B L O C K ठीक है? अब जब भी हम क्लिक वन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ हमारा एच टू शो हो जाएगा। सो देखते हैं। फ़र्स्ट शो मी सो ये हमारा शो हो चुका है। अब चलते सेकेंड बटन को यूज़ करेंगे और हम एच थ्री को यहाँ पर डिस्प्ले कराएँगे। सो नॉर्मल इसी को कॉपी पेस्ट करूँगा मैं। उसके बाद बटन का नाम चेंज करूँगा टू और यहाँ टैग का नाम चेंज करूँगा। सो थ्री ठीक है? सो अब सेकेंड में क्लिक करने पर हमारा एच थ्री भी यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। सो देखते हैं। तो सेकेंड शो मी और इसको भी क्लिक करेंगे तो फ़र्स्ट शो मी ठीक है? ये दोनों हो चुका है। अब इन दोनों को भी इसमें जल्दी से मैं वर्क में लाऊँगा। सो बटन थ्री और यहाँ पर एच फोर ठीक है? और जल्दी से मैं यहाँ पर इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पर बटन फोर और यहाँ पर एच फाइव कहाँ गया? जल्दी से आओ। एच फाइव ठीक है? सब देखेंगे हमारा चारों बटन में Click Event ऐड हो चुका है। सो जब भी एच फोर में क्लिक मीन्स बटन फोर में क्लिक करूँगा तो फोर्थ शो मी थर्ड में तो थर्ड टू में टू में सो टू एंड वन में सो वन ठीक है? सो इस वीडियो में इतना ही। सो इस वीडियो में हमने देखा how to work click event listener ठीक है? सो, कोई भी बटन पे या कोई भी बॉक्स पे क्लिक करने पर कोई भी एक्शन परफॉर्म होता है और इसी टाइप इसी तरह से इसको ऐड किया जाता है। सो आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। यदि अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर कीजिए और मिलते हैं नए प्रोजेक्ट के साथ अगले वीडियो में। Thank you.